सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS class tenth और NIOS class twelfth के लिए हिंदी विषय के व्याकरण के अंतर्गत हम विशेषण के बारे में जानेंगे कि विशेषण क्या होता है। तो दोनों ही क्लासों के अंतर्गत, चाहे क्लास टेंथ हो, क्लास ट्वेल्थ हो, चाहे NIOS बोर्ड हो या फिर राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड हो, तो कोई भी बोर्ड हो उसके अंतर्गत विशेषण से संबंधित प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो हिंदी के पेपर में ये प्रश्न आता है इससे संबंधित, और एक या दो नंबर का जो भी है प्रश्न पूछा जाता है। बहुत आसान है, आराम से आप इनके आंसर दे पाओगे। और विशेषण के बारे में जानना भी जरूरी है, क्योंकि हम हिंदी ग्रामर के बारे में अच्छे से जान पाएंगे तभी हम हिंदी का पेपर भी अच्छे से कर पाएंगे। तो देखिए, तो ग्रामर से संबंधित मैंने आपको जो है समास वाला जो है टॉपिक मैंने पढ़ा दिया है, पत्र मैंने बता ही दिए है, चाहे सात चैप्टर के अंदर भी पत्र से टॉपिक आया है वो बता दिया है। इसके अलावा एक हिंदी की playlist भी बनी हुई है इसी चैनल पर अलग से, वहाँ मैंने वाक्य रचना भी पढ़ा रखा है। तो वाक्य रचना मैं दोबारा नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि मैंने वहाँ अच्छे से समझा रखा है। तो वाक्य रचना वाला आप वहाँ से देख सकते हैं। मैं बताती हूँ कि वो कहाँ पर बता रखा है मैंने। देखिए, जब आप playlist में जाइएगा तो playlist के अंदर जो सारी playlist बनी हुई है अलग अलग सब्जेक्ट्स की, तो वहीं पर देखो ये हिंदी व्याकरण की playlist बनी हुई है। ठीक है, इसी playlist में मैं अभी ये वाला टॉपिक भी डालूंगी, साथ में हिंदी वाला जो playlist है क्लास टेंथ की और ट्वेल्थ की उसमें भी मैं डाल दूंगी। तो यहाँ पर मैंने व्याकरण का ये जो हिंदी व्याकरण से मैंने playlist बना रखी है, वहाँ पर मैंने कुछ टॉपिक पढ़ाया हुआ है। तो एक वाक्य रचना वाला टॉपिक पढ़ा रखा है, है ना। तो वाक्य रचना भी आपके दो नंबर की आती है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में। तो देखिए, इस तरह से वाक्य रचना के बारे में है। तो इसमें वाक्य रचना में वाक्य के अंग, तो ये R B S C, C B S E board और साथ में NIOS बोर्ड भी है। तो थंबनेल थोड़ा मैं देख लूँगी, इस तरह से चेंज कर दूँगी। तो NIOS बोर्ड में भी आता है, आपके पेपर में भी आएगा ये। तो वाक्य रचना के मैंने जो है तीन चार वीडियो बना रखे हैं, है ना, चार पार्ट में इसको बता रखा, छोटा छोटा वीडियो है, तो आप उसको जरूर देखिए। चाहे वो क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो या क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, दोनों ही क्लासों में बोर्ड के पेपर में वाक्य रचना से संबंधित प्रश्न आता ही आता है। ठीक है, या तो वाक्य के भेद पूछ लेंगे कि ये वाक्य कौन से रचना के आधार पर इसका कौन सा भेद है। ठीक है, या फिर कोई वाक्य दे देंगे, उसको कह देंगे इसको मिश्रित वाक्य में बदलिए, इसको सरल वाक्य में बदलिए, या फिर इसको संयुक्त वाक्य में बदलिए। तो सरल वाक्य दे दिए उसको संयुक्त वाक्य में चेंज करने के लिए बोल देगा, और मिश्रित वाक्य है तो उसको सरल वाक्य में चेंज करने के लिए बोलेगा। तो इस तरह से प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो ये वाला टॉपिक आप वहाँ से देख लीजिएगा, इस playlist के अंदर ये बनी हुई है, तो मैंने आपको playlist बता दी है, तो वहाँ जाके देखिए। ठीक है, और अभी हम विशेषण के बारे में जानेंगे, क्योंकि कई स्टूडेंट को पता ही नहीं, वो playlist में जाते ही नहीं है, तो उनको पता ही नहीं कि कहाँ पर कौन सा टॉपिक पढ़ाया हुआ है, है ना। तो वो पूछ रहे मैडम ग्रामर पढ़ाओ, तो ग्रामर में मैंने एक टॉपिक अच्छे से पढ़ाया हुआ है, तो ये आप वहाँ से देखिएगा, है ना। अभी हम विशेषण पढ़ेंगे, समास मैंने पढ़ा ही दिया है, तो विशेषण के बारे में हम जानते हैं।
तो देखिए विशेषण, तो पहले हम देखेंगे कि विशेषण शब्द का मतलब क्या होता है, जिसको इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं, है ना। विशेषण होता है विशेषता, यानी किसी की खासियत बताना, ठीक है। तो देखो विशेषण हम विशेषता है या खासियत है, हम किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की भी बताते हैं। खासियत हम किसी क्रिया की भी बताते हैं। जब हम खासियत क्रिया की बताते हैं तब वो क्रिया विशेषण होता है। लेकिन हम किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की हम खासियत बताते हैं, उसकी विशेषता बताते हैं, तो वो होता है विशेषण। तो हम यहाँ पर विशेषण पढ़ेंगे जिसके अंदर किसी संज्ञा सर्वनाम, संज्ञा संज्ञा मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान का नाम संज्ञा कहलाता है। सर्वनाम जो व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम के बदले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो सर्वनाम के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये हो गया। तो विशेषण वही जो व्यक्ति, वस्तु, स्थान की विशेषता बताए, उसकी खासियत बताए, वो हो गया विशेषण। जैसे मैं एक उदाहरण लूँ, ठीक है, साड़ी, जैसे घोड़ा काला है तो घोड़े की क्या विशेषता है कि वो काला है, तो घोड़े की खासियत क्या है कि वो काला है, है ना। हरी साड़ी है तो साड़ी की क्या विशेषता है कि वो हरी है, उसकी खासियत है कि वो हरी है। तो इस तरह से तो घोड़ा है, साड़ी है, ये क्या है, संज्ञा है, यानी किसी व्यक्ति, वस्तु का या किसी का नाम है, ठीक है। तो संज्ञा, तो जैसे कि घोड़ा है तो घोड़ा किसी पशु का नाम हो गया, साड़ी किसी वस्तु का नाम है। तो इस तरह से किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की विशेषता बताता है वो संज्ञा है। किसी सर्वनाम की विशेषता बताता है वो सॉरी वो विशेषण है। तो विशेषण के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। तो देखिए, तो अब हम इसमें चित्र भी देखेंगे, चित्र सहित मैं आपको समझाऊंगी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखो ये जो है ये एक चित्र दे रखा है, इसके जो लिखा हुआ कि वह आदमी लंगड़ा है, तो इस आदमी की विशेषता क्या है कि वो लंगड़ा है, इसकी खासियत क्या है कि ये लंगड़ा है, ठीक है। इसी तरह से हम देखेंगे कि सुंदर लड़की बाग में खेल रही है, तो लड़की की क्या खासियत है कि लड़की की खासियत ये है कि वो कैसी है, सुंदर है। तो लड़की यानी कि संज्ञा हो गई, तो लड़की की खासियत है कि वो सुंदर है, तो ये हो गई सुंदर, इसकी विशेषता हो गई, ठीक है। अगला देखो, मोटा लड़का दौड़ रहा है या मोटा लड़का दौड़ नहीं पाता, ठीक है। तो ये इसकी जो है मोटे लड़के की, तो लड़के की खासियत क्या है, लड़का कैसा है, मोटा है, तो ये लड़का क्या हो गया, संज्ञा हो गई, यानी कि व्यक्ति, वस्तु, स्थान, तो ये व्यक्ति है तो संज्ञा है, ठीक है। तो इसकी विशेषता है, तो लड़के की विशेषता मोटा है। तो यहाँ पूछा जाए कि बताओ विशेषण क्या है, तो ये हो गया मोटा शब्द, तो मोटा शब्द इसकी विशेषता है, जिसको हम विशेषण भी बोलते हैं। काला कुत्ता भौंक रहा है, कौन सा कुत्ता भौंक रहा है, काला कुत्ता। तो आप एक प्रश्न करके पूछिएगा कौन सा कुत्ता भौंक रहा है, कौन सा लड़का दौड़ नहीं सकता, तो कौन सा, ठीक है, कौन सा, तो इसका उत्तर जो आता है वही क्या है, विशेषण है। या कौन लंगड़ा है, तो आदमी लंगड़ा है या व्यक्ति लंगड़ा है, ठीक है। तो इस तरह से हम जब प्रश्न पूछते हैं तो हमारा उत्तर निकल कर आता है विशेषण यानी खासियत। साड़ी कैसी है, है ना, साड़ी हरी है, तो ये साड़ी की विशेषता हो गई। घोड़ा कैसा है, घोड़ा काला है, तो ये घोड़े की विशेषता हो गई। तो कैसा है करके, कौन सी है करके जब हम जो है प्रश्न पूछते हैं तो हमें जो उसका उत्तर निकल के आता है वो विशेषण के अंतर्गत आता है। अब देखिए, इन चारों वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। इन वाक्यों में लंगड़ा, सुंदर, मोटा, काला ये शब्द विशेषण है और इसके विशेष्य है और इनके विशेष्य है आदमी, लड़की, लड़का और कुत्ता। देखो लंगड़ा, सुंदर, मोटा, काला ये तो क्या है? विशेषण यानी खासियत, और जिसकी विशेषता बताई जाती है वो होते हैं विशेष्य। यानी कि मैं कहूँ कि आदमी लंगड़ा है तो लंगड़ा कौन है? आदमी, तो आदमी क्या हो गया? विशेष्य हो गया। और आदमी की खासियत क्या है कि वो लंगड़ा है। लड़की सुंदर है तो सुंदर कौन है? लड़की, तो लड़की क्या हो गई? विशेष्य। यानी जिसकी विशेषता बताती बताई जाती है वो होता है विशेष्य। ठीक है, मैं कहूँ आप इंटेलिजेंट है, ठीक है, या आप ईमानदार हैं, ठीक है, तो आपकी विशेषता क्या है कि आप क्या हो? ईमानदार हो। और विशेषता किसकी बताई जा रही है? आपकी बताई जा रही है। तो आप क्या हो गया? सर्वनाम हो, यानी आप शब्द सर्वनाम के अंतर्गत आता है तो आप हो गए विशेष्य। इसमें लंगड़ा, सुंदर और मोटा शब्द आदमी, लड़की और लड़की की विशेषता बतला रहे हैं तथा काला शब्द कुत्ते का रंग बतला रहा है। अतः विशेषण, अतः विशेषता बता बतलाने के कारण ये विशेषण शब्द है। तो विशेषता बतलाने के कारण ही ये शब्द क्या है? विशेषण है। अब हम इसकी परिभाषा देखेंगे तो आप इनको कॉपी में भी नोट कर सकते हो। विशेषण की परिभाषा, संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता। विशेषता में क्या आती है? गुण है, दोष है, संख्या है, परिणाम है आदि आते हैं। बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। हम इसको विस्तार से आगे और पढ़ेंगे। ठीक है, तो संज्ञा, सर्वनाम, संज्ञा यानी किसी किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा यानी नाम। दुनिया में ऐसी कोई वस्तु नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसका कुछ ना कुछ नाम ना हो। सबका कुछ ना कुछ नाम होता है, उनकी कुछ पहचान होती है, उसी से वो पहचाने जाते हैं। कोई स्थान नहीं है जिसका कोई नाम नहीं है, हर स्थान का कुछ ना कुछ नाम होता है। आप जहाँ रहते हो उस कॉलोनी का कुछ नाम होगा, ठीक है, आप जिस शहर में रहते हो उस शहर का कुछ नाम होगा, आप जिस देश में रहते हो देश का भी कुछ नाम होगा, आपका भी कुछ नाम होगा। आपके पास इधर इर्द गिर्द आपके आजू बाजू जो भी वस्तु दिखाई दे रही है उसका उसका कुछ ना कुछ नाम तो ज़रूर होगा। ठीक है, तो वो सभी संज्ञा की श्रेणी में आते हैं। सर्वनाम है ना, जब संज्ञा के स्थान पर हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, संज्ञा ना बोल के, यानी उस वस्तु का नाम ना बोल के उसकी जगह हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे मैंने कहा राम बाजार जाता है, तो बाजार कौन जाता है? राम, तो राम क्या हो गया? संज्ञा, किसी व्यक्ति का नाम है। मैं कहूँ वह बाजार जाता है, तो वह कोई तो व्यक्ति होगा जो बाजार जा रहा है, तो उसका नाम ना लेके मैंने बोला वह बाजार जाता है, तो वो कौन हो गया? सर्वनाम। तो वह, तुम, आप, मैं, उसका, उसकी, इसके, है ना, कुछ, ये सभी क्या है? सर्वनाम की श्रेणी में आते हैं। तो जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो विशेषण कहलाते हैं। अब देखो, जैसे बड़ा, काला, लंबा, दयालु, भारी, सुंदर, कायर, टेढ़ा मेढ़ा, एक, दो आदि। विशेष्य, जिन संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बतलाई जाए वे विशेष्य कहलाता है। अर्थात गीता सुंदर है, इसमें सुंदर विशेषण है और गीता विशेष्य है, क्योंकि गीता विशेषता किसकी बताई जा रही है, यानी खासियत किसकी बताई जा रही है? गीता की बताई जा रही है। तो गीता तो क्या हो गई? गीता हो गया विशेष्य। और सुंदर है गीता, तो गीता विशेषण हो गया, इसकी सुंदरता इसकी विशेषण हो गया। चलो आगे देखते हैं। विशेषण शब्द विशेषण से पूरे भी आ सकते हैं और इसके बाद में तो विशेषण यानी खासियत वाले शब्द है वो विशेष यानी किसी व्यक्ति इस वस्तु स्थान के नाम के पहले भी आ सकते हैं बाद में। जैसे पूर्व में यानी पहले, थोड़ा सा जल लाओ, तो जल की क्या विशेषता है? थोड़ा सा है वो, ठीक है।
एक मीटर कपड़ा ले आओ, तो कपड़े की क्या खासियत है, क्या विशेषता है कि वो एक मीटर है, ठीक है। बाद में आने वाला यह रास्ता लंबा है, तो लंबा कौन है, रास्ता, तो रास्ते की क्या खासियत है कि वो लंबा है। खीरा कड़वा है, तो खीरे की क्या खासियत है कि वो कड़वा है। तो देखो ये कड़वा शब्द है, लंबा शब्द है, ये विशेषण है जो जो है विशेषण के बाद में भी आ गए, और ये एक मीटर मीटर थोड़ा सा ये भी विशेषण है जो कि विशेषण के पहले आए हैं। तो पूर्व में भी आ सकता है विशेषण शब्द और बाद में भी आ सकता है। अब है विशेषण के भेद। अब आपको पूछा जाता है कि विशेषण के कितने भेद होते हैं, या फिर प्रश्न ऐसे पूछा जाएगा कि कोई भी वाक्य दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि बताओ ये विशेषण का कौन सा प्रकार है, या फिर वाक्य दे दिया जाएगा उसमें छंटवाया जाएगा कि छाटिए विशेषण शब्द छाटिए। जैसे मान लो कोई वाक्य आ गया आपका कि खीरा करवा कड़वा है, ऐसा कोई वाक्य लिखा हुआ आ गया क्वेश्चन में और पूछा जाए कि इसमें विशेषण शब्द छाट कर लिखिए, तो आपका विशेषण शब्द क्या हो गया, कड़वा, ठीक है। या पूछा जाए कि विशेष शब्द कौन सा है, तो ये हो गया खीरा। तो इस तरह से प्रश्न आपके बोर्ड के पेपर में पूछे जाते हैं। अब विशेषण के भेद देखेंगे हम। विशेषण मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। गुणवाचक विशेषण, देखो नाम से ही इसका परिभाषा समझ में आ रही है, गुणवाचक विशेषण, इसमें गुण बताया जाए, व्यक्ति के वस्तु के गुण, दोष, रंग, अवस्था, दशा आदि बताई जाती है, गुणवाचक विशेषण में आता है। परिणामवाचक विशेषण, परिणाम का मतलब होता है परिमाण, सॉरी परिमाण, परिमाण मतलब तोल, नाप तोल, जिसको हम नापते तोलते हैं वो आ गया परिमाण। जैसे एक मीटर कपड़ा, दो किलो चीनी, तीन किलो आम, है ना, जिसको किलो है, परिमाण यानी मापने में है, तोल और माप का जो जहाँ पर संख्या आती है, है ना, वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। संख्यावाचक जो संख्याओं के अंतर्गत आते हैं, है ना, दो लड़के, तीन लड़के, तीन लड़कियां जा रही है, दो लड़के आ रहे हैं, ठीक है, है ना, चार केले लेके आ जाइए, तो इस तरह से क्या हो गया, वो संख्यावाचक विशेषण में आ गए, है ना। संकेत अथवा सार्वनामिक विशेषण, है ना, वे लड़के जा रहे हैं, ठीक है, संकेत दिया जाता है, है ना, वे आ रहे हैं, है ना, वो रथ खड़ा है, है ना, तो इस तरह से संकेतवाचक विशेषण के अंतर्गत आता है। तो इन चारों को आपको नाम याद रखने हैं। अब इनकी परिभाषा हम देखेंगे, इनके उदाहरण सहित हम समझेंगे। पहला है गुणवाचक विशेषण। अब देखो यहाँ चित्र भी दे रखा है गुणवाचक विशेषण, जैसे कि मैं मीठा आम लूँगा, ठीक है, तो आम की क्या विशेषता है, वो मीठा है, तो ये आम का गुण हो गया कि वो मीठा है। काला रीछ नाच रहा है, तो रीछ नाच रहा है, ठीक है, रही रीछ ही कैसा है, काला है, तो रीछ की विशेषता क्या होगी, काला, तो काला रीछ नाच रहा है, तो ये रीछ रीछ का रूप रंग बता रहा है, यहाँ आम का मिठास बता रहा है। ऊपर के दोनों वाक्यों में मीठा और काला किसी के गुण रंग की विशेषता बतला रहे हैं, तो मीठा तो क्या है, गुण हो गया, और काला क्या है, इसका रंग, है ना, की विशेषता है ये, अतः ये गुणवाचक विशेषण है। तो जहाँ पर रूप रंग अवस्थाएं आदि बताई जाती है वहाँ पर गुणवाचक विशेषण होते हैं, इनसे गुण बताए जाते हैं।
परिभाषा, देखो इसकी परिभाषा देखते हैं गुणवाचक विशेषण की। जिन विशेषण शब्दों में संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों के गुण दोष का बोध हो उसे गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे भाव, अच्छा, बुरा, कायर, वीर, डरपोक आदि शब्द हो कि राम अच्छा है, है ना, राधा डरपोक है, है ना, वह बुरा व्यक्ति है, तो व्यक्ति कैसा है, बुरा है, तो इस तरह से उसकी विशेषता बताई जाती है। तो उसमें भाव आ गए, रंग लाल, हरा, पीला, सफ़ेद, काला, चमकीला, फीका आदि ये रंग बताए जाए तो वो गुणवाचक विशेषण में आएंगे। दशा, पतला, मोटा, सूखा, गाढ़ा, है ना, पिघला, भारी, गीला, गरीब, अमीर, रोगी, स्वस्थ, पालतू आदि। उसकी दशा बताई जाती है कि वह व्यक्ति बहुत गरीब है, तो व्यक्ति की विशेषता क्या है कि वो गरीब है, है ना। रमेश मोटा है, रमेश की विशेषता क्या है कि मोटा है, है ना। आ, आ, इस तरह से हम विशेषता बताई जाती है, दशा बताई जाती है, वो इसमें गुणवाचक विशेषण में आता है। आकार, गोल, सुडौल, नुकीला, सामान, समान, पोला आदि। समय, अगला, पिछला, दोपहर, संध्या, सवेरा आदि। स्थान, भीतरी, बाहरी, पंजाबी, जापानी, पुराना, ताज़ा, आगामी आदि। इस तरह से स्थान बताया जाता है। गुण, भला, बुरा, सुंदर, मीठा, खट्टा, दानी, सच, झूठा, सीधा आदि। दिशा, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। उत्तर में वो वस्तु पड़ी हुई है तो वस्तु कहाँ पड़ी हुई है, वस्तु की विशेषता है कि वो उत्तर में रखी हुई है, है ना। तो इस तरह से दशा, दिशा बताई जाती है। तो ये सारी भी, ये सभी आपको ध्यान रखना है। गुणवाचक विशेषण में क्या क्या आता है, भाव है, रंग है, दशा है, आकार, समय, स्थान, गुण, दिशा आदि आते हैं जो गुणवाचक विशेषण में होते हैं। तो ये सभी भी, ये शब्द कहीं पे भी लिखे हुए आ जाए यहाँ पे किसी विशेषज्ञ के, विशेषण, विशेषज्ञ के आगे, है ना, ना विशेषज्ञ आगे आए, है ना, जिस वस्तु की विशेषता बताई जाए, किसी व्यक्ति की विशेषता बताए, तो विशेषताओं में ये शब्द आते हैं तो वो कौन से हो गए, वो हो गए गुणवाचक विशेषण। अगला है परिमाणवाचक विशेषण। देखो परिमाण, परिमाण का मतलब होता है माप तोल, है ना, जहाँ पर माप तोल वाले शब्द आते हों, है ना, वो परिमाणवाचक विशेषण में आता है। जैसे कि दो मीटर कपड़ा दे दो, तो कपड़े की विशेषता क्या है कि वो कैसा है, दो मीटर है। दो किलो चीनी दे दो तो ये माप हो गया, ये तोल हो गया। तो चीनी कितनी है, दो किलो, ये चीनी की विशेषता है। ऊपर के दोनों वाक्यों में दो मीटर और, और दो किलो कपड़े और चीनी का परिमाण बता रहे हैं, यानी कि उसका वजन बता रहे हैं, उसका तोल बता रहे हैं, परिमाण बता रहे हैं। ऐसे शब्द परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिभाषा, जिन विशेषण शब्दों में या जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम की मात्रा अथवा नाप तोल का ज्ञान हो वह परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे थोड़ा, बहुत, तीन मीटर आदि। तो जिससे हमें परिणामवाचक विशेषण का पता चले, परिमाण का पता चले, है ना, तो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कि थोड़ा, बहुत, तीन मीटर, है ना, पूरा निश्चित संख्या भी दे सकते हैं, निश्चित परिमाण भी दे सकते हैं, अनिश्चित, निश्चित मतलब जिसमें हमें पता चल जाए। जैसे कि यह लिखा हुआ है दो मीटर कपड़ा, तो हमें पता है कपड़ा कितना है, दो मीटर, निश्चित संख्या दे रखी है, निश्चित नाप दे रखा उसका। लेकिन मैं यहाँ कहूँ कुछ मीटर कपड़ा, थोड़ा मीटर कपड़ा, अब कुछ मीटर कितना है, थोड़ा मीटर कितना है, बिल्कुल पता नहीं चल रहा, तो वो हो गया हो गया अनिश्चित परिमाणवाचक। तो परिमाणवाचक के भी दो प्रकार हो गए, निश्चित और अनिश्चित।
तो आगे देखेंगे हम, परिमाणवाचक विशेषण के दो भेद होते हैं, उपभेद होते हैं, है इसके दो उपभेद हैं, दो भेद हैं। निश्चित परिमाणवाचक विशेषण, जिन विशेषण शब्दों से वस्तु की निश्चित मात्रा का ज्ञान हो कि वो वस्तु कितनी है। जैसे मैंने कहा दो मीटर कपड़ा, तो दो मीटर कपड़े का पता चल रहा है कि कपड़ा कितने मीटर है, दो मीटर। तीन किलो चीनी, तो चीनी का एक एग्जैक्ट माप है कि वो कितने हैं, तीन किलो चीनी। तो वो कौन सा हो गया, निश्चित परिणाम, जिसका निश्चित परिमाण, निश्चित माप तोल पता चल रही हो। जैसे मेरे सूट में साढ़े तीन मीटर कपड़ा लगेगा, तो मेरे सूट में कपड़ा कितना लगेगा, कपड़े की क्या विशेषता है, साढ़े तीन मीटर। तो देखो ये डार्क कलर में लिखा हुआ है, बोल्ड में लिखा हुआ है एक शब्द, तो तीन मीटर कपड़ा लगेगा। दस किलो चीनी ले आओ, तो चीनी की क्या विशेषता है, दस किलो, निश्चित परिणाम है, निश्चित मात्रा बता रखी है। दो लीटर दूध गर्म करो, दूध कितना है, दो लीटर दूध, तो ये भी निश्चित बता रखा है। अनिश्चित, अनिश्चित परिणाम विशेषण, अनिश्चित, निश्चित यानी जिसका फिक्स पता है, अनिश्चित जिसका पता नहीं है वो कितना है, उसकी मात्रा कितनी है। जिन विशेषण शब्दों से वस्तु की अनिश्चित मात्रा का ज्ञान हो, जैसे कि थोड़ी सी नमकीन वस्तु ले आओ, अब थोड़ी सी कितनी पता नहीं है, उसकी कोई निश्चित मात्रा नहीं है, थोड़ी सी आप एक मुट्ठी भर के भी ले जा सकते हो, थोड़ी सी, थोड़ा सा भी ले जा सकते हो ना, तो ये है, तो थोड़ी सी नमकीन वस्तु ले आओ। कुछ आम दे दो, अब कुछ कितने हैं पता नहीं है, तो ये अनिश्चित हो गई। थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, तो थोड़ा सा कितना पता नहीं है, कोई उसकी निश्चित मात्रा नहीं है, तो ये भी अनिश्चित परिणामवाचक हो गई। तो देखो नमकीन को तोला जा सकता है, आम को किलो में मापा जा सकता है, गिना गिना भी जा सकता है, दूध को भी मापा जा सकता है, है ना। तो ये परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो हमने पहला पढ़ा गुणवाचक विशेषण, दूसरा है परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। अब देखो परिमाणवाचक विशेषण किस तरह से दो भेद हो गए, निश्चित और अनिश्चित। अब देखेंगे हम संख्यावाचक विशेषण, है ना, कि संख्यावाचक विशेषण क्या होते हैं। अब वहाँ परिमाण था यानी कि माप तोल, अब यहाँ संख्या आ जाएगी, निश्चित संख्या। जैसे देखो दो घोड़े दौड़ रहे हैं, घोड़े कितने हैं, दो, तो घोड़ों की विशेषता कितनी हो गई, क्या हो गई, दो। ये संख्या बता रखी तो संख्यावाचक विशेषण हो गया। तो विशेषण के प्रकार पूछ लिया कि दो घोड़े दौड़ रहे हैं, बताओ इसमें कौन सा विशेषण है, तो ये हो गया संख्यावाचक, क्योंकि आपको ध्यान रखना कि दो घोड़े दे रखे हैं, है ना। पूछे तीन किलो चीनी लेके आओ, तो पूछे कि कौन सा विशेषण है, तो आप बता सकते हो कि परिमाणवाचक है, क्योंकि किलो किलो को तो तोला जाता है, है ना, वो तो परिमाण में आ गया, तो माप तोल तो माप परिमाण में आते हैं, तो वो हो गया आपका परिमाणवाचक विशेषण। तो यहाँ पर दो घोड़े, तो घोड़ों को गिना जाता है, तो ये हो गया। देखो जिनको गिना जाता है वो संख्यावाचक में, जो गिना नहीं जाता तोला जाता है, मापा जाता है, वो हो गया परिमाणवाचक में। चार कुत्ते भाग रहे हैं, तो कुत्ते कितने हैं, चार, तो कुत्तों को गिना जा सकता है, तो ये हो गए संख्यावाचक विशेषण। ऊपर के दोनों वाक्यों में दो और चार शब्द घोड़े व कुत्तों की संख्या बता रहे हैं, ऐसे सब संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। परिभाषा, जिन विशेषण शब्दों से संख्या या संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो, वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा सर्वनाम, यानी कि हम किसी वस्तु को या सर्वनाम को माप तो हम गिन सकते हैं, संख्या का पता चलता है, है ना, वो होता है संख्यावाचक विशेषण। जैसे एक, दो, द्वितीय, दुगुना, चौगुना, पाँच गुना आदि, है ना। संख्यावाचक विशेषण के उपभेद, अब संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, वही निश्चित संख्यावाचक जिससे हम निश्चित संख्या हो, है ना, और अनिश्चित जिसको हम गिना ना जा सके। जैसे कि जिन विशेषण शब्दों से निश्चित संख्या का बोध हो, जैसे दो पुस्तकें मेरे लिए ले आना। निश्चित संख्यावाचक के में निम्नलिखित चार भेद होते हैं, तो निश्चित संख्या में भी चार भेद हो गए। तो देखो, दो पुस्तकें मेरे लिए ले आना, पुस्तक कितनी है, दो है, तो ये निश्चित संख्या है ना, पता चल रही है कितनी है वो। तो इसके भी चार भेद होते हैं। अब संख्या को कैसे कैसे गिन सकते हैं हम, गणनावाचक जिसको गिना जा सकता है, क्रमवाचक एक के बाद दूसरा, पहला, दूसरा, तीसरा क्रम हो सकता है, ठीक है। तो गणनावाचक में क्या होगा, जिन शब्दों के द्वारा गिनती का बोध हो, जैसे कि एक लड़का स्कूल जा रहा है, पच्चीस रुपये लीजिए, कल मेरे यहाँ दो मित्र आए, चार आम लाओ, तो ये गण गिन सकते हैं, गणनावाचक है, तो निश्चित है, ठीक है, हम इसको गिन सकते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया गणनावाचक संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण में गणनावाचक हो गया जो निश्चित संख्या का बोध करवाता है। क्रम में कैसे आ गया, पहला लड़का यहाँ आए तो क्रम हो गया ना, जिन शब्दों की संख्या क्रम के का बोध हो, संक्रम हम कहते हैं ना, पहला लड़का, दूसरा लड़का, तीसरा लड़का, राम कक्षा में प्रथम आया है, वह द्वितीय आया है, तो ये हो गया क्रमवाचक। तो पहला लड़का यहाँ आए, दूसरा लड़का वहाँ बैठा है, राम कक्षा में प्रथम रहा, श्याम द्वितीय श्रेणी से पास हुआ, तो ये हो गया इसका क्रम, है ना। तीसरा है गह आवर्ती वाचक, तो ये निश्चित चल रहा है, निश्चित संख्यावाचक। आवर्ती जिन शब्दों के द्वारा केवल आवर्ती का बोध हो, आवर्ती में जैसे दुगना, तिगुना, चौगुना, पाँच गुना, ये आवर्तियाँ होती है। मोहन तुमसे चौगुना काम करता है, गोपाल तुमसे दुगना मोटा है, तो ये आवर्ती हो गई। तो इस तरह के शब्द होते हैं, वो भी निश्चित में आ गया, गिना जा सकता है, संख्यावाचक विशेषण विशेषण है। समुदायवाचक जिन शब्दों के द्वारा केवल सामुदायिक संख्या का बोध हो, यानी ग्रुप के अंदर हो वो, ठीक है, जैसे कि तुम तीनों को जाना पड़ेगा, यहाँ से चारों चले जाओ, तो ये हो गया समुदायवाचक। अगला है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, जिन विशेषण शब्दों से निश्चित संख्या का बोध न हो, जैसे कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे थे, जिससे हमें निश्चित संख्या का बोध न हो, है ना, पता नहीं चले वो कितने ही संख्या में। जैसे मैंने कहा कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं, तो कुछ कितने, दो है, चार है, पाँच है, दस है, पचास है, पता नहीं चला, कुछ बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर अनिश्चित संख्या हो गई। अब है संकेतवाचक विशेषण, है ना, जहाँ संकेत दिया जाता है, जैसे कि उदाहरण देखिए, वे उड़ जा रहे हैं, तो वे उड़ जा रहे हैं, तो उड़ के आगे वे शब्द आया, तो ये हो गया वे उड़ जा रहे हैं, संकेत किया, इशारा किया कि वे उड़ जा रहे हैं, ये बालक आ रहे हैं, है ना, तो ये हो गया संकेतवाचक विशेषण।
तो ऊपर के दोनों वाक्यों में वे और ये शब्द ऊँट और बालक की ओर संकेत करते हैं, इशारा करते हैं, अतः ऐसे शब्द संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिभाषा, जो सर्वनाम संकेत द्वारा संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वे संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। तो ये जो, जो सर्वनाम, अभी सर्वनाम है वे, ये, आप, वो, है ना, तो ये सर्वनाम है। तो वे जो सर्वनाम, तो जैसे ये सर्वनाम शब्द है तो जो सर्वनाम संकेत द्वारा संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। अब वे ऊँट, ऊँट की विशेषता बताई वे, तो वे संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। अब है विशेष, कुछ नोट करना है आपको कि क्योंकि संकेतवाचक विशेषण सर्वनाम शब्दों से बनते हैं अतः ये सर्वनामिक विशेषण कहलाते हैं, इन्हें निर्देशक भी कहते हैं। तो सार्वनामिक विशेषण क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि ये सर्वनाम से बनते हैं। ये, वे, तुम, आप, मैं, ये सभी सर्वनाम शब्द हैं, तो ये सर्वनाम से बनते हैं, इसलिए संकेतवाचक विशेषण को जो है सार्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। अब है परिमाणवाचक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण में क्या अंतर होता है। अभी दो विशेषण के प्रकार आए थे पहले, क्योंकि विशेषण के चार प्रकार हैं। पहला गुणवाचक विशेषण, दूसरा परिमाणवाचक विशेषण, तीसरा संख्यावाचक विशेषण, चौथा संकेतवाचक विशेषण। नाम याद रखने हैं। गुणवाचक में जिसमें गुण बताया जाता है, परिमाणवाचक जैसा नाप तोल होता है, ठीक है, दो किलो, दो मीटर, ऐसे शब्द याद रखो आप, है ना। और इसके भी दो भेद हो गए, उपभेद हो गए, कौन से? निश्चित निश्चित परिमाण और अनिश्चित परिमाण। फिर है संख्यावाचक, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक, संख्यावाचक के भी दो भेद हो गए। फिर है संकेतवाचक, जिसको सार्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। अब यह बताया जा रहा है कि परिमाणवाचक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण में क्या अंतर है। तो जिन वस्तुओं की जो है, जिन वस्तुओं की नाप की जा सकते सके उनके वाचक शब्द परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। तो जिनकी माप तोल की जा सके उनके वाचक यानी जिनसे हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं माप तोल के लिए वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कुछ दूध लाओ, दूध को मापा जाता है, तोला जाता है, इसमें कुछ शब्द तोल के लिए आया है, इसीलिए ये परिमाणवाचक विशेषण है। जिन वस्तुओं की गिनती की जा सके उसके वाचक शब्द संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। वाचक यानी उनको हम कहते हैं संख्यावाचक विशेषण। जिन वस्तुओं की गिनती की जा सके वो हो गए संख्यावाचक विशेषण। जैसे कुछ बच्चे इधर आओ, यहाँ पर कुछ बच्चों की गिनती के लिए आया है, इसलिए वह संख्यावाचक विशेषण है। यानी बच्चों को हम गिन सकते हैं और दूध को हम तोल सकते हैं। परिमाणवाचक विशेषणों के द्वारा द्रव्य अथवा पदार्थवाचक संख्या आएगी। द्रव्य आएगा, लिक्विड पदार्थ, वस्तु जैसे चीनी है, आम है, जिसको हम तोल सकते हैं। जबकि संख्यावाचक विशेषण के बाद जातिवाचक संख्याएं आती हैं। अगला है सर्वनामिक और सार्वनामिक विशेषण में अंतर। सर्वनाम और सार्वनामिक विशेषण में अंतर। सर्वनाम जो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के जगह काम आता है, जैसे मैंने कहा राम, जैसे मैं कहूँ कि राम बाजार गया, राम बाजार गया, बाजार गया, तो ये हो गया राम। राम को ना संज्ञा है, किसी व्यक्ति का नाम है। वह बाजार से, वह बाजार से सब्जी लाया। अब मैं कहूँ वह बाजार से सब्जी लाया, तो वह किसके लिए आया है? राम के लिए, है ना। हम बात करते हैं आपस के अंदर, तो एक बार हम किसी व्यक्ति का नाम लेते हैं, उसके बाद में हम बार बार उसका नाम नहीं लेते ना, फिर हम वह, उसने, तुमने, आपने, इनका प्रयोग करते हैं। तो ये सभी सर्वनाम है, मैं दोबारा बता रही हूँ, सर्वनाम है। तो वह, तो वह किसके लिए आया? राम बाजार जा गया, वह बाजार से सब्जी लाया। तो वह कौन? राम के बारे में आया है। तो यहाँ पर तो यही है सर्वनाम, ठीक है, जो संज्ञा के स्थान पर काम आते हैं। तो जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर हो उसे सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह मुंबई गया, तो वह कोई तो गया होगा। मान लो राम राम आया, वह मुंबई गया, ठीक है, तो राम के लिए प्रयोग हो गया। इस वाक्य में वह सर्वनाम है। जिन शब्द का प्रयोग संज्ञा से पूर्व अथवा बाद में विशेषण के रूप में किया गया हो उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। लेकिन जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा से पूर्व अथवा बाद में विशेषण के रूप में किया गया है वह सार्वनामिक विशेषण। जैसे कि वह रथ आ रहा है, तो वह किसके लिए आया? रथ के लिए। अब रथ तो अपना आप में संज्ञा संज्ञा है, किसी वस्तु का नाम है रथ, तो वह रथ, तो रथ से पहले आ गया ना वह, तो ये हो गया क्या? सार्वनामिक विशेषण। तो जब किसी संज्ञा से पहले आता है जो शब्द सर्वनाम शब्द, वो हो गया सार्वनामिक विशेषण। लेकिन वो सीधा ही संज्ञा के रूप, सर्वनाम के रूप में प्रयोग होता है, संज्ञा के स्थान पे काम में आता है, वो हो गया सर्वनाम। इसमें वह शब्द रथ का विशेषण है, अतः यह सार्वनामिक विशेषण है। अब है विशेषण की अवस्था है, तो विशेषण की कौन कौन सी अवस्थाएं होती है? विशेषण शब्द किसी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं। विशेषता बताई जाने वाली वस्तु के गुण दोष कम ज़्यादा होते हैं। गुण दोषों के इस कम ज़्यादा होने की तुलना का ढंग से ही ढंग से ही जाना जा सकता। तो कम ज़्यादा होना गुण दोषों का, ठीक है, इसका तुलना के ढंग से जान सकते हैं हम हम तुलना करेंगे उनकी। तुलना की दृष्टि से विशेषणों की निम्नलिखित तीन अवस्थाएं होती है, जैसे कि अवस्था, मूल अवस्था, फिर उत्तरावस्था और उत्तमा अवस्था। जैसे कि हम देखेंगे मूल अवस्था, मूल अवस्था में मोहन बलवान है, तो इसकी मूल अवस्था है कि हम एक मोहन की ही बात करें कि मोहन बलवान है, रमा मोटी है, हम उसी की बात करें। लेकिन अगर इनकी मोहन की हम दो व्यक्तियों के बीच में तुलना करें, है ना, रमा की दो व्यक्तियों के बीच में तुलना करें कि रमा और श्याम में से रमा मोटी है, ठीक है, तो हो गया वो उत्तमावस्था, ये है ना, वो हो गया उत्तरावस्था, ठीक है। अगर ज़्यादा व्यक्तियों के बीच में उसकी अकेले की तुलना करें तो हो गया उत्तमावस्था। जैसे कि देखते हैं, तो ये मूल अवस्था हो गई। इन वाक्यों में बलवान और मोटी शब्द द्वारा मोहन और रमा के गुण दोषों का उल्लेख किया गया है, अतः ये मूल अवस्था है। परिभाषा, मूल अवस्था में विशेषण का तुलनात्मक रूप नहीं होता, इसमें किसी से तुलना नहीं की, उसी व्यक्ति खुद के बारे में बताया गया है। वह केवल सामान्य विशेषता ही प्रकट करता है, जैसे कि सावित्री सुंदर लड़की है, सुरेश अच्छा लड़का है, सूर्य तेजस्वी है। तो यह सिर्फ व्यक्ति विशेष के बारे में ही बताया गया, उस अकेले के बारे में बताया गया, किसी और व्यक्ति को उसमें शामिल नहीं किया गया, तो ये मूल अवस्था हो गई। अगला है उत्तरावस्था। उत्तरावस्था जैसे कि मोहन सोहन से अधिक बलवान है, तो यहाँ देखो दो व्यक्तियों के बीच में तुलना की गई है, मोहन और सोहन के बीच में तुलना की गई कि मोहन सोहन से अधिक बलवान है, श्याम श्यामा रमा से अधिक मोटी है, तो यहाँ पर भी दो व्यक्तियों के बीच में तुलना हो गई। तो आगे देखो, इन दोनों वाक्यों में अधिक शब्द के द्वारा मोहन और सोहन में और श्यामा एवं रामा में तुलना की गई है और एक से अधिक बताई गई है। एक से अधिकता बताई गई, एक की अधिकता बताई गई, एक दूसरे से ज़्यादा मोटा है, एक दूसरे से ज़्यादा बलवान है, अतः ये उत्तरावस्था है। परिभाषा, जब दो व्यक्तियों या वस्तुओं में गुण दोषों की तुलना की जाए तो उत्तरावस्था में तो क्या होगी? उत्तरावस्था में जब दो व्यक्तियों और वस्तुओं के गुण दोषों की आपस में तुलना की जाए तब विशेषण उत्तरावस्था में प्रयुक्त होता है। जैसे रविंद्र चेतन से अधिक बुद्धिमान है, सविता रमा की अपेक्षा अधिक सुंदर है। तो दो व्यक्तियों में हो गई तुलना। अब यह है उत्तमावस्था। उत्तमा समझ लो सबसे अधिक, ठीक है। देखो दारा सिंह सबसे अधिक बलवान है, विमला सबसे अधिक मोटी। अब ये सभी के बीच में इसकी तुलना की गई, सबसे अधिक बता दिया गया तो वो हो गया उत्तमावस्था। इन दोनों वाक्यों में सबसे अधिक शब्द द्वारा तुलना करके दारा सिंह और विमला का बलवान व मोटा होना बताया गया है, अतः ये उत्तमावस्था है। परिभाषा, उत्तमावस्था में दो से अधिक व्यक्तियों वस्तुओं की तुलना करके किसी एक को सबसे अधिक अथवा सबसे कम बताया जाता है। तो उत्तमावस्था में दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में तुलना करके सबसे अधिक हो गया उसमें, है ना। जैसे कि पंजाब में अधिकतम अन्न होता है, संदीप निकृष्टतम बालक है, सबसे निकृष्टतम बालक है, है ना, विशेष। तो ये एक नोट करना है आपको, केवल गुणवाचक, अनिश्चित संख्यावाचक तथा निश्चित परिणामवाचक विशेषणों की ही ये तुलना अवस्थाएं होती, तुलनात्मक अवस्थाएं होती है, अन्य विशेषणों की नहीं होती है। अवस्थाओं के मूल रूप अब देखो यहाँ देख सकते हैं, अधिक और सबसे अधिक शब्दों का प्रयोग करके उत्तरावस्था और उत्तमावस्था के रूप बनाए जा सकते हैं। जैसे कि अच्छी राम, जैसे कि बलवा दाल अच्छी है, उत्तरावस्था अधिक अच्छी है, उत्तमावस्था सबसे अच्छी है। चतुर, अधिक चतुर, सबसे अधिक चतुर, तो ये अवस्था हो गई। बुद्धिमान, राम बुद्धिमान है, अधिक बुद्धिमान है, राम श्याम से अधिक बुद्धिमान है, सबसे अधिक बुद्धिमान है, राम सबसे अधिक बुद्धिमान है, ठीक है। बलवान, अधिक बलवान, सबसे अधिक बलवान। इसी प्रकार दूसरे विशेषण शब्दों के रूप भी बनाए जा सकते हैं। तत्सम शब्दों के मूल अवस्था में विशेषण का मूल रूप उत्तरावस्था में तर और उत्तमावस्था में तम का प्रयोग करके करते हैं। तो ये देखो तत्सम के अंदर भी, भी आता है। तत्सम जो है वो जो शब्द है वो संस्कृत से संबंधित शब्द है। जैसे कि मूल अवस्था उच्च, उत्तरावस्था उच्चतर, तर लग गया, उत्तमावस्था उच्चतम। कठोर, कठोरतर, कठोरतम। गुरु, गुरुतर, गुरुतम। महान, महानतर, महानतम। तो उत्तरावस्था में तर लगाएंगे, उत्तमावस्था में तम लगाएंगे। कब? तत्सम शब्दों में। तत्सम शब्द वो होते हैं जो सीधे सीधे संस्कृत से आते हैं। न्यून, न्यूनतर, न्यूनतम। लघु, लघुतर, लघुतम। तीव्र, तीव्रतर, तीव्रतम। विशाल, विशालतर, विशालतम। उत्कृष्ट, उत्कृष्टतर, उत्कृष्टतम। सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम। मधुर, मधुर, मधुरतम और मधुर, सॉरी मधुरतर और मधुरतम। तो इस तरह से आपके विशेषण कंप्लीट होते हैं।
क्या याद रखना है विशेषण के प्रकार? कोई भी वाक्य दे दिया उसमें आपको विशेषण पूछा जाएगा कि विशेषण का कौन सा प्रकार है इसमें, या इसमें विशेषण शब्द कौन सा है, विशेष शब्द कौन सा है। तो इस तरह से इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपको जो है इसको अच्छे से पढ़ना है, नोट करना है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ में आया, ये विशेषण वाला टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। इसमें से आप अच्छे नंबर लाओगे, गलती नहीं करोगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।